हेलो दोस्तों, welcome to study universe, Madhya Pradesh के number one channel for daily current affair के इस वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे मध्यप्रदेश के मार्च माह के करंट अफेयर के बारे में। ये दो, ये वीडियो दोस्तों हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में बनाया गया है। दोस्तों आपको बता दें, अगर आप इसकी पीडीएफ चाहते हैं तो टेलीग्राम का डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको कोई भी अन्य जानकारी मध्यप्रदेश से रिलेटेड चाहिए है तो वो भी वहां से आपको मिल सकती है। दोस्तों आपको बता दें, इसमें जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है मध्यप्रदेश के, इसके अलावा इंटरनेशनल और नेशनल करंट अफेयर के वो सब ऐड किए गए हैं। इससे बाहर आपके किसी भी एग्जाम में पूछा नहीं जाएगा, ये मेरी गारंटी है। तो दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल STUDYUNIVERSE को सब्सक्राइब कीजिए। तो चलते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर फर्स्ट पर। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, खराब हवा के मामले में सबसे खराब भारतीय शहर कौन सा है? तो यह है कोलकाता। कोलकाता खराब हवा के मामले में विश्व में चौथे स्थान पर है। वहीं बात करें अगर पहले स्थान की तो चियांग माई जो थाईलैंड का है, यह पहले स्थान पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व नागरिक रक्षा दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों यह एक मार्च को मनाया जाता है। इसकी इस बार थीम रखी गई है चिल्ड्रन सेफ्टी अवर रिस्पॉन्सिबिलिटी। ये विश्व नागरिक रक्षा दिवस की थीम रखी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीति आयोग द्वारा सतत विकास लक्ष्यों को पहले पायलट प्रोजेक्ट के लिए चुना गया केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? तो दोस्तों यह है जम्मू कश्मीर। आपको पता है जैसे कि अब जम्मू कश्मीर राज्य नहीं बल्कि एक केंद्र शासित प्रदेश बन गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केले पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का मेजबानी किसने की है? तो यह है तिरुचिरापल्ली। तिरुचिरापल्ली केरल का एक शहर है। यहाँ पर केले पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन किया गया है। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सबसे अधिक डिजिटल लेन देन वाला शहर कौन सा है? तो यह है बेंगलुरु। बेंगलुरु भारत में सबसे अधिक डिजिटल लेन देन वाला शहर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एकाकी एकासी पुस्तक मेले का आयोजन कहाँ हुआ है? तो इसका आयोजन ढाका में किया गया है, जो बांग्लादेश की राजधानी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला द्वारा सुशोभित मां अभियान की शुरुआत कहाँ से की गई है? तो इसका सही ऑप्शन है कोटा। कोटा से इस सुशोभित मां अभियान की शुरुआत की गई है। दोस्तों आपको बता दें, ओम बिरला जो वर्तमान में लोकसभा के अध्यक्ष हैं वो यहीं से चुने गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वामी विवेकानंद कर्म योगी पुरस्कार किसे दिया गया है? तो यह जायद जादव पायेंग को यह अवार्ड दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शून्य भेदभाव दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों यह एक मार्च को मनाया जाता है। इस बार इसकी theme zero discrimination against women and girls ये थीम रखी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे नया वित्त सचिव बनाया गया है? तो ये है अजय भूषण पांडे। इन्हें राजीव कुमार की जगह नया वित्त सचिव नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे नया मुख्य सूचना आयुक्त बनाया गया है? तो ये है विमल जुल्का। इन्हें नया मुख्य सूचना आयुक्त बनाया गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, खेलो इंडिया विंटर गेम्स की शुरुआत कहाँ हुई है? तो दोस्तों इसकी शुरुआत गुलमर्ग जम्मू कश्मीर में हुई है। दोस्तों आपको बता दें इसमें कुल 30 खेल खेले जाएंगे और लगभग 800 जो खिलाड़ी हैं इस खेलो इंडिया विंटर गेम्स में इनने हिस्सा लिया है, पार्टिसिपेट किया है। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूएनडीपी की जेंडर इंडेक्स में महिलाओं के साथ भेदभाव में कौन सबसे अव्वल है? तो इसका सही ऑप्शन है पाकिस्तान। पाकिस्तान यूएनडीपी की जेंडर इंडेक्स में अव्वल है। दोस्तों अगर वहीं बात की जाए भारत की तो भारत में भी 98.28% महिलाओं के साथ भेदभाव किया जाता है। वहीं पाकिस्तान में 99.81% भेदभाव किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तराखंड की नई ग्रीष्मकालीन राजधानी किसे बनाया गया है? तो यह है गैरसैंण। गैरसैंण एक शहर है उत्तराखंड का जिसे नई ग्रीष्मकालीन राजधानी चुना गया है। दोस्तों अब बात आई है पाकिस्तान की, तो आपको पाकिस्तान के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट बता दें। मैप में आप देख पा रहे होंगे ये है पाकिस्तान। पाकिस्तान की जो राजधानी है वह है इस्लामाबाद। यहाँ के राष्ट्रपति हैं आरिफ अलवी। पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर यानी प्रधानमंत्री हैं इमरान खान। और 14 अगस्त 1947 को पाकिस्तान को स्वतंत्रता प्राप्त हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक संघ की बैठक का आयोजन कहाँ किया गया है? तो इसका आयोजन हमारे मुंबई में किया गया है। भगोरिया पर्व की शुरुआत कहाँ हुई है? तो दोस्तों इसकी शुरुआत झाबुआ से की गई है। अब बात आई है मध्यप्रदेश के झाबुआ जिले की, तो आपको कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट इसके बारे में बता दें। भारत का प्रथम आदिवासी शोध संचार केंद्र झाबुआ में ही शुरू किया गया था। कड़कनाथ मुर्गे और के लिए झाबुआ को जाना जाता है। विश्व की पहली भीली भाषा की फिल्म फैसला यहीं पर बनाई गई थी। दोस्तों मेघनगर औद्योगिक केंद्र झाबुआ में ही स्थित है। रेल रिपेयर फैक्ट्री भी झाबुआ में प्रस्तावित है। आवासीय खेल विद्यालय झाबुआ में ही बनाया गया है। तो इतने इंपोर्टेंट फैक्ट आपको झाबुआ के बारे में याद। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नर्मदा गोकुंभ का आयोजन किस जिले में किया जाएगा? तो इसका सही ऑप्शन है जबलपुर जिले में नर्मदा गोकुंभ का आयोजन किया गया है मार्च में। दोस्तों बात आई है जबलपुर की, तो आपको कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट इसके बारे में बता दें। मध्यप्रदेश की संस्कार राजधानी के नाम से जबलपुर को जाना जाता है। राज्य का पहला नगर निगम भी जबलपुर को ही बनाया गया था। जबलपुर में ग्रामीण विकास संस्थान स्थित है। रानी दुर्गावती की समाधि बरेला गांव जो जबलपुर में है यहीं पर बनाई गई है। भारत का प्रथम विकलांग पुनर्वास केंद्र भी जबलपुर में ही खोला गया है। जबलपुर को आम जिला घोषित किया गया है। जबलपुर को प्राचीन काल में त्रिपुरी के नाम से जाना जाता था। प्रदेश का एकमात्र जिला रत है रत्न परिष्कृत केंद्र जबलपुर है। दोस्तों मध्यप्रदेश का उच्च न्यायालय भी जबलपुर में ही स्थित है। रूपनाथ में अशोक के अभिलेख भी देखने को मिलते हैं। तो इतने इंपोर्टेंट फैक्ट आपको जबलपुर के बारे में याद रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश का पहला इन्फेंट्री म्यूजियम कहाँ बनाया गया है? तो यह महू इंदौर में बनाया गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे भारतीय महासागर आयोग के पर्यवेक्षक के रूप में नियुक्त किया गया है? तो ये है भारत। दोस्तों महा, भारतीय महासागर आयोग के पर्यवेक्षक के रूप में भारत देश को ही नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति के वीआईपी विमान हेतु किससे करार किया गया है? तो ये है बोइंग। बोइंग से यह करार किया गया है। टाइम मैगजीन की सदी की 100 पॉपुलर विमेन की लिस्ट में किसे शामिल किया गया है? तो ये है इंदिरा गांधी और अमृत कौर को। इन दोनों भारतीय महिलाओं को टाइम मैगजीन की सदी की 100 पॉपुलर महिलाओं में शामिल किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने जम्मू कश्मीर हवाई अड्डे का अधिग्रहण किया है? तो दोस्तों ये है C I S F। C I S F ने जम्मू कश्मीर हवाई अड्डे का अधिग्रहण किया है। अब बात आई है सी I F की, तो आपको इसके बारे में बता दें, सी I S F का फुल फॉर्म होता है सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स। दोस्तों इसका आदर्श वाक्य है संरक्षण और सुरक्षा। इसका गठन 10 मार्च उन्नीस सौ उनहत्तर में किया गया था। सी I S F का मुख्यालय नई दिल्ली में है और इसके डायरेक्टर जनरल है ओ पी सिंह। तो इतना आपको सी I S F के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, carnivals of change champions book का विमोचन किसने किया है? तो इसका सही ऑप्शन है स्मृति ईरानी ने carnivals of change champions book का विमोचन किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चपचार कूट सांस्कृतिक महोत्सव कहाँ मनाया जाता है? तो दोस्तों चापचार कूट सांस्कृतिक महोत्सव मिजोरम में मनाया जाता है। बात आई है मिजोरम राज्य की, तो आपको इसके बारे में भी बता दें, मिजोरम जो आप मैप में देख पा रहे होंगे ये है मिजोरम। मिजोरम की स्थापना 20 फरवरी उन्नीस सौ सतासी में की गई थी। राजधानी आइजॉल है और यहाँ के गवर्नर है पी एस श्रीधरन, मुख्यमंत्री हैं जोरमथंगा। तो इतना आपको मिजोरम के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आयुष मंत्रालय द्वारा कौन सा डिजिटल प्लेटफॉर्म लॉन्च किया गया है? तो यह है आयुष क्रेड है। देश की महिलाओं को दिया जाने वाला नारी शक्ति पुरस्कार इस वर्ष कितनी महिलाओं को दिया गया है? तो दोस्तों कुल 16 महिलाओं को यह नारी शक्ति पुरस्कार अवार्ड दिया गया है। दोस्तों इसमें 104 साल की एथलीट मान कौर को भी यह नारी शक्ति पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस पर वुमेन बुंदेलखंड सम्मेलन किन स्टेशनों के बीच चलाई गई है? दोस्तों ये ट्रेन है ये किन स्टेशनों के बीच चलाई गई? तो ये ग्वालियर और झांसी के बीच चलाई गई है। नेक्स्ट है, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? तो यह 8 मार्च को मनाया जाता है। दोस्तों इस बार इसकी जो थीम रखी गई है वह है I am generation equality realising women rights. ये थीम रखी गई है अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस की।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, नासिक एयरपोर्ट का नया नाम क्या रखा गया है? तो यह छत्रपति संभाजी महाराज एयरपोर्ट रखा गया है। हाल ही में किसी पेप्सिको का नया ब्रांड एम्बेसडर चुना गया है? तो ये है शेफाली वर्मा को पेप्सिको का नया ब्रांड एम्बेसडर चुना गया है। प्यूमा का ब्रांड एम्बेसडर किसे चुना गया है? तो ये है करीना कपूर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व स्वतंत्रता सूचकांक 2020 में भारत का कौन सा स्थान है? तो दोस्तों भारत का इसमें तिरासीवां स्थान है। वहीं बात करेगा पहले स्थान की, तो पहले स्थान पर है फिनलैंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईसीसी महिला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप किसने जीता है? तो ये वर्ल्ड कप ऑस्ट्रेलिया ने भारत को हराकर जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उपभोक्ता अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? तो यह दिवस 15 मार्च को मनाया जाता है और इस बार इसकी थीम रखी गई है द सस्टेनेबल कंज्यूमर. अब बात आई है आईसीसी की, तो आपको इसके बारे में जरूर बता दें। आईसीसी का full form international cricket council होता है। इसका मोटो क्रिकेट फॉर गुड है। इसकी स्थापना 15 जून 1909 में की गई थी। आईसीसी का मुख्यालय दुबई यूएई में है और आईसीसी के चेयरमैन है शशांक मनोहर और यहाँ के सीईओ हैं मनु साहनी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तरायण योजना के तहत 33 स्टेडियम का निर्माण कहाँ किया जा रहा है? तो यह असम में किया जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय पाई दिवस कब मनाया जाता है? तो अंतर्राष्ट्रीय पाई दिवस 14 मार्च को मनाया जाता है। बात आई है असम की, तो आपको इसके बारे में बता दें, मैप में आप ये देख पा रहे होंगे, ये असम का मैप है। असम की स्थापना 26 जनवरी 1950 में की गई थी। राजधानी है दिसपुर, गवर्नर है जगदीश मुखी, सर्बानंद सोनोवाल यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। राज्यसभा की कुल 7 सीटें हैं और लोकसभा की 14 सीटें हैं असम में। तो आपको इतना असम के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भूमि राशि पोर्टल की शुरुआत कब की गई है? तो इसका सही ऑप्शन है 2018 में भूमि राशि पोर्टल की शुरुआत की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फूलदेई त्योहार कहाँ मनाया जाता है? तो यह उत्तराखंड में मनाया जाता है। आपको उत्तराखंड के बारे में बता दें, उत्तराखंड को आप मैप में देख पा रहे होंगे, ये है उत्तराखंड। दोस्तों ये दिख रहा होगा आपको गैरसैंण, इसे ही हाल ही में ग्रीष्मकालीन राजधानी चुना गया है उत्तराखंड की। बात करते हैं इसकी स्थापना की, तो 9 नवंबर 2000 को उत्तराखंड की स्थापना की गई थी उत्तर प्रदेश से अलग करके। देहरादून और गैरसैंण यहाँ की दो राजधानियां हैं। बेबी रानी मौर्य यहाँ के गवर्नर हैं और त्रिवेंद्र सिंह रावत यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। राज्यसभा की 3 सीटें हैं, लोकसभा की 5 सीटें हैं उत्तराखंड में। तो आपको इतना उत्तराखंड के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के पुलिस महानिरीक्षक किसे बनाया गया है? दोस्तों इसका सही ऑप्शन है विवेक जौहरी को। सेल्स स्पोर्ट्स का इंडिया सीईओ किसे बनाया गया है? तो ये है अरुंधति भट्टाचार्य, इन्हें सेल्स इंडिया का सीईओ बनाया गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोहन पर्रिकर की जीवनी के लेखक कौन है? तो ये हैं सदगुरु पाटिल और माया भूषण। मोहन पर्रिकर की जीवनी का नाम है an extraordinary life. Next question है, हरित मार्ग परियोजना का बजट कितना रखा गया है? तो इस परियोजना का बजट 7660 करोड़ रुपए रखा गया है। दोस्तों आपको बता दें, इसमें से वर्ल्ड बैंक 3500 करोड़ रुपए देगा। यह 750 किलोमीटर हाईवे पूरे भारत भर में बनाया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोरोना के खिलाफ ब्रेक द चेन अभियान सबसे पहले कहाँ शुरू हुआ है? तो यह केरल में शुरू हुआ है। और दोस्तों एक और इंपॉर्टेंट फैक्ट बता दें, कोरोना के कारण जो आ, सबसे पहले इमरजेंसी लगाई थी वह केरल राज्य ने ही लगाई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जम्मू कश्मीर के मुख्य निर्वाचन अधिकारी किसे बनाया गया है? तो ये हैं हृदयेश कुमार। हृदयेश कुमार को जम्मू कश्मीर के मुख्य निर्वाचन अधिकारी के रूप में चुना गया है। दोस्तों बात आई है केरल की, तो आपको केरल के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट बता दें। मैप में आप देख पा रहे होंगे ये है केरल। केरल की स्थापना 1 नवंबर 1956 में की गई थी। तिरुवनंतपुरम यहाँ की राजधानी है। आरिफ मोहम्मद खान यहाँ के गवर्नर हैं। पिनराई विजयन यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। राज्यसभा की 9 सीटें और लोकसभा की 20 सीटें केरल में हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आठवीं अनुसूची में कितनी भाषाएँ शामिल की जाएँगी? तो इसमें कुल तीन भाषाओं को आठवीं अनुसूची में शामिल किया जाएगा। अब दोस्तों ये तीन भाषाएँ कौन-कौन सी हैं? तो राजस्थानी, भोजपुरी और लद्दाखी भोटी बोली को आठवीं अनुसूची में शामिल किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2020 का रणजी ट्रॉफी का चैंपियन कौन बना है? तो सौराष्ट्र 2020 में रणजी ट्रॉफी चैंपियन बना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, मध्यप्रदेश में कितने नए जिले बनाए जाएँगे? तो ये तीन जिले मध्यप्रदेश में नए बनाए जाएँगे, उनके नाम है मैहर, नागदा और चाचौड़ा। दोस्तों आपको बता दें, इन्हें मिलाकर मध्यप्रदेश में कुल 55 जिले हो जाएँगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में गूगल क्लाउड का प्रमुख किसे बनाया गया है? तो ये हैं करण बवेजा। इन्हें हाल ही में भारत में गूगल क्लाउड का प्रमुख बनाया गया है। हाल ही में किसे भारत में आइकॉनिक साइट में शामिल किया गया है? तो ये है कोणार्क का सूर्य मंदिर, स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी। इन दोनों को भारत की आइकॉनिक साइट में शामिल किया गया है। दोस्तों आपको बता दें, कुल 19 आइकॉनिक साइट है भारत में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्यप्रदेश ने किस राज्य के साथ टूरिज्म को लेकर एमओयू पर हस्ताक्षर किए हैं? तो ये राज्य है दोस्तों केरल। केरल के साथ मध्यप्रदेश ने एमओयू पर हस्ताक्षर किए हैं और यह टूरिज्म को लेकर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्यप्रदेश के पंद्रहवें मुख्यमंत्री जो अपना कार्यकाल पूरा नहीं कर पाए वो कौन है? तो ये हैं कमलनाथ जी। कमलनाथ जी मध्यप्रदेश के पंद्रहवें मुख्यमंत्री हैं जो अपना कार्यकाल पूरा नहीं कर पाए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र द्वारा जारी हैप्पीनेस रिपोर्ट में भारत का कौन सा स्थान है? तो भारत का 144वां स्थान है संयुक्त राष्ट्र द्वारा जारी हैप्पीनेस रिपोर्ट में। वहीं बात करें पहले स्थान की, तो फिनलैंड ने इस लिस्ट में पहला स्थान हासिल किया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय प्रसन्नता दिवस कब मनाया जाता है? तो 20 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय प्रसन्नता दिवस यानी इंटरनेशनल हैप्पीनेस डे मनाया जाता है। दोस्तों इस बार इसकी थीम रखी गई है happiness for all together. Next question है, विश्व गौरैया दिवस कब मनाया जाता है? तो यह 20 मार्च को मनाया जाता है और इस बार इसकी थीम रखी गई है I love sparrow. Next question है, किस राज्य में पुलिस स्टेशनों में विजिटर सर्वे लॉन्च किया गया है? तो यह है हिमाचल प्रदेश। भारत किस देश से नेगेव एलएमजी गन खरीदेगा? तो ये इजराइल से भारत नेगेव एलएमजी गन खरीदेगा। बात आइए हिमाचल प्रदेश की, तो आपको इसके बारे में बता दें, मैप में आप देख पा रहे होंगे ये है हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश की स्थापना 25 जनवरी 1971 में की गई थी। राजधानी है शिमला। यहाँ के गवर्नर हैं बंडारू दत्तात्रेय, मुख्यमंत्री हैं जयराम ठाकुर। राज्यसभा की सीटें तीन हैं, लोकसभा की सीटें चार हैं, चार हैं हिमाचल प्रदेश में। तो आपको इतना हिमाचल प्रदेश के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पी के बनर्जी का निधन हुआ, ये कौन थे? तो दोस्तों ये एक फुटबॉलर थे। आपको एक और इंपॉर्टेंट फैक्ट बता दें, इनके ऊपर हाल ही में अजय देवगन ही जो हीरो हैं वो फिल्म बना रहे हैं फुटबॉल को लेकर ही, और ये फिल्म पी के बनर्जी पर आधारित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस 21 मार्च को मनाया जाता है। इस बार इसकी थीम फॉरेस्ट एंड बायोडाइवर्सिटी रखी गई है। दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस की शुरुआत यूएन द्वारा 2012 में की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व जल दिवस कब मनाया जाता है? तो यह भी 21 मार्च को ही मनाया जाता है और इस बार इसकी theme water and climate change रखी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस मंत्रालय द्वारा पीएलआई उत्पादन प्रोत्साहन योजना की मंजूरी प्रदान की गई है? तो यह है इलेक्ट्रॉनिक्स विनिर्माण मंत्रालय द्वारा इस योजना को मंजूरी प्रदान की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोविड नाइन्टीन के कारण टोक्यो ओलंपिक को कब तक के लिए स्थगित किया गया है? तो 2021 तक के लिए इसे स्थगित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में एक और नया वायरस हंता देखा गया है, ये किस अंग को प्रभावित करता है? तो यह हमारे मस्तिष्क को प्रभावित करता है और ये भी दोस्तों चीन में ही देखा गया है। विश्व तपेदिक दिवस कब मनाया जाता है, यानी वर्ल्ड टीबी डे कब मनाया जाता है? तो 24 मार्च को यह डे मनाया जाता है और इस बार इसकी थीम रखी गई है इट्स टाइम. नेक्स्ट क्वेश्चन है, heritage foundation index of electronics freedom में भारत की रैंक कौन सी रही है? तो दोस्तों इसमें भारत की 120वीं रैंक रही है। वहीं बात करें पहले स्थान की, तो सिंगापुर इस लिस्ट में पहले स्थान पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सतरूप सिद्धांत कौन है? तो ये एक पर्वतारोही हैं। दोस्तों सात महाद्वीपीय कोई ज्वालामुखी पर चढ़ने वाले भारतीय हैं, इनका लिम्का बुक ऑफ रिकॉर्ड में नाम दर्ज किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोरोना में संपूर्ण लॉकडाउन किस राज्य ने किया है? तो सबसे पहले संपूर्ण लॉकडाउन पंजाब राज्य में किया गया था।
बात आई है पंजाब की, तो आपको इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट बता दें। मैप में आप देख पा रहे होंगे ये पंजाब राज्य है। पंजाब की राजधानी है चंडीगढ़। गवर्नर हैं वीपी सिंह बदनौर। पंजाब के मुख्यमंत्री अमरिंदर सिंह हैं। राज्यसभा की सात सीटें और लोकसभा की तेरह सीटें हैं पंजाब में। हरबिल पुरस्कार 2020 किसने जीता है? तो ये पुरस्कार हिलेल फ्रस्टोनबर्ग और ग्रेसरी मर्गुलिस ने जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कोरोना के चलते 35 लाख मजदूरों के लिए एक हजार रुपए की सहायता की घोषणा किस राज्य ने की है? तो यह उत्तर प्रदेश है। दोस्तों बात आई है उत्तर प्रदेश की, तो आपको मैप में इसके बारे में बता दें। मैप में आप देख पा रहे होंगे ये उत्तर प्रदेश है। उत्तर प्रदेश की स्थापना 24 जनवरी 1950 में की गई थी। राजधानी है लखनऊ। गवर्नर है आनंदीबेन पटेल। मुख्यमंत्री हैं योगी आदित्यनाथ। राज्यसभा की कुल इकतीस सीटें हैं और लोकसभा की कुल 80 सीटें हैं, जो किसी भी अन्य राज्य में सबसे ज्यादा हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोविड नाइन्टीन के लिए किफायती परीक्षण किसने विकसित किया है? तो यह आईआईटी दिल्ली ने परीक्षण विकसित किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश में वी आई सिक्स ईंधन की आपूर्ति कौन सी कंपनी ने शुरू की है? तो यह कंपनी है आई ओ सी यानी Indian Oil Corporation. Next question है, प्रधानमंत्री द्वारा कोविड नाइन्टीन से मुकाबला करने के लिए हेल्थ केयर और इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए कितनी राशि जारी की गई है? तो दोस्तों ये राशि की गई है पंद्रह हजार करोड़ रुपए प्रधानमंत्री के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य में मैलादुथुराई नाम का अड़तीसवां जिला बनाया जा रहा है? तो दोस्तों यह तमिलनाडु। तमिलनाडु में मैलादुथुराई नाम का अड़तीसवां जिला बनाया गया है। बात आई है तमिलनाडु की, तो आपको मैप में इसके बारे में बता दें। मैप में आप ये देख पा रहे होंगे ये है तमिलनाडु। तमिलनाडु की स्थापना एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन में की गई थी। राजधानी है चेन्नई। बनवारी लाल पुरोहित यहाँ के गवर्नर हैं और ओ पलानी स्वामी मुख्यमंत्री हैं तमिलनाडु में। राज्यसभा की कुल 18 सीटें हैं और लोकसभा की उनतालीस सीटें तमिलनाडु में हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, ट्रेसर गन का उपयोग करने वाली किस राज्य की पुलिस है? तो यह गुजरात की पुलिस है। बीआरओ द्वारा तीस्ता नदी पर बनाया गया एक पुल यह किस जिले में, किस राज्य में स्थित है? तो यह सिक्किम राज्य में स्थित है। दोस्तों अब आपको गुजरात के बारे में कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट बता दें। मैप में आप देख पा रहे होंगे ये है गुजरात। गुजरात की जो स्थापना है वह एक मई 1960 में की गई थी। राजधानी है गांधीनगर। गवर्नर हैं आचार्य देवव्रत, मुख्यमंत्री हैं विजय रूपाणी। गुजरात की 11 राज्यसभा सीटें हैं और 29 लोकसभा सीटें हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सार्क देशों द्वारा कोविड नाइन्टीन से लड़ने इमरजेंसी फंड में कितना रुपया दिया गया है? तो यह 3.5 मिलियन डॉलर दिए गए हैं सार्क देशों के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बांग्लादेश की पहली महिला प्रधानमंत्री कौन है? तो ये हैं खालिद जिया, बांग्लादेश की पहली महिला प्रधानमंत्री थी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हेमिंगवे पुरस्कार किसने जीता है? तो यह रुचिका तोमर ने जीता है। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश की चौथी बार मुख्यमंत्री कौन बने हैं? तो ये हैं शिवराज सिंह, मध्य प्रदेश की चौथी बार मुख्यमंत्री बने हैं। सबसे लंबे समय तक रहने वाले भी ये सीएम है। दोस्तों इसके अलावा ये उन्नीसवें सीएम है मध्य प्रदेश के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश का नया मुख्य सचिव किसे नियुक्त किया गया है? तो इकबाल सिंह बैस को नया मुख्य सचिव बनाया गया है मध्य प्रदेश का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुख्यमंत्री कार्यालय में किसे मुख्य सचिव बनाया गया है? तो ये है विवेक अग्रवाल, इन्हें मुख्यमंत्री कार्यालय में मुख्य सचिव चुना गया है। हाल ही में किसे मध्य प्रदेश का मुख्य महाधिवक्ता बनाया गया है? तो यह है पुष्पेंद्र कौरव। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के किसे मुख्य सचिव जो मध्य प्रदेश के ऐसे मुख्य सचिव जो मात्र नौ दिन ही अपने पद पर रहे हैं, तो ये हैं गोपाल रेड्डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजगढ़ का नया कलेक्टर किसे बनाया गया है? तो ये नीरज सिंह हैं। निजी स्कूलों में प्रवेश दिलाने में सबसे अव्वल राज्य कौन सा है? तो ये हमारा मध्य प्रदेश है। दोस्तों आपको बता दें, ये मानव संसाधन विकास मंत्रालय द्वारा रिपोर्ट जारी की गई है, जिसमें बताया गया है कि मध्य प्रदेश निजी स्कूलों में प्रवेश दिलाने में सबसे अव्वल राज्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में ग्वालियर हाईकोर्ट के अतिरिक्त महाधिवक्ता ने इस्तीफा दिया, वो कौन है? तो ये है राजीव वर्मा। छियालीस लाख को दो महीने का पेंशन देने वाला राज्य कौन सा बना है? तो यह है मध्य प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निःशुल्क कोरोना का इलाज देने वाला कौन सा राज्य है? तो यह मध्य प्रदेश है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी सुपर कंप्यूटर देश कौन सा बना है? तो दोस्तों यह हमारा देश भारत है, जो दुनिया की पांचवी सबसे सुपर कंप्यूटर वाला देश बना है। दोस्तों आपको बता दें, भारत में कुल छह सुपर कंप्यूटर हैं। वहीं बात करें अगर चीन की, तो चीन में 228 सुपर कंप्यूटर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोरोना से रोकने के लिए केंद्र द्वारा गठित समिति का नाम क्या है? तो यह वी के पॉल है। दोस्तों इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन है, मशहूर लेखक और चित्रकार का हाल ही में निधन हुआ, ये कौन है? तो ये सतीश गुजराल हैं। आपको बता दें दोस्तों, ये पूर्व प्रधानमंत्री इंद्र कुमार गुजराल के भाई हैं। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, मो जीवन कार्यक्रम किस राज्य ने शुरू किया है? तो ये है उड़ीसा। उड़ीसा राज्य ने मो जीवन कार्यक्रम शुरू किया है। नेक्स्ट है, फीफा ने कोविड नाइन्टीन के कैंपेन के लिए किसे चुना है? तो ये भारत के सुनील छेत्री हैं, जिन्हें फीफा द्वारा कोविड नाइन्टीन के कैंपेन के लिए चुना गया है। बात आई है फीफा की, तो आपको इसके बारे में कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट बता दें। फीफा का full form the federation international football association होता है। इसका motto for the game for the world है। इसे, इसकी स्थापना 21 मई 1904 को की गई थी। हेडक्वार्टर ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में है। ज्ञानो इन्फेंटिनो यहाँ के प्रेसिडेंट है। तो आपको इतना फीफा के बारे में याद रखना है। बात आई है उड़ीसा की, तो आपको मैप में उड़ीसा के बारे में भी कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट बता दें।
दोस्तों, मैप में आप देख पा रहे होंगे ये उड़ीसा है। उड़ीसा की स्थापना 1 अप्रैल 1936 में की गई थी। भुवनेश्वर यहाँ की राजधानी है। गवर्नर है गणेशी लाल और नवीन पटनायक यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। उड़ीसा में राज्यसभा 10 सीटें हैं और लोकसभा की 21 सीटें हैं उड़ीसा में। तो इतना आपको उड़ीसा के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट है, हाल ही में वॉलमार्ट इंडिया सीईओ किसे चुना गया है? तो ये है दोस्तों समीर अग्रवाल, इन्हें वॉलमार्ट इंडिया सीईओ चुना गया है। नेक्स्ट है, विश्व रंगमंच दिवस कब मनाया जाता है? तो ये 27 मार्च को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिल्ली की तरह मध्यप्रदेश के किस शहर में ऑड और इवन फॉर्मूला जारी किया गया है? तो ये है इंदौर। इंदौर में दिल्ली की तरह मध्यप्रदेश के इंदौर में भी ऑड और इवन फॉर्मूला जारी किया गया है। दोस्तों बात आई है इंदौर की, तो आपको कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट इंदौर के बारे में बता दें। मध्यप्रदेश की आर्थिक राजधानी और मिनी मुंबई के नाम से इंदौर को जाना जाता है। मध्यप्रदेश की मौसम वेधशाला इंदौर में ही स्थित है। सर्वाधिक जनसंख्या वृद्धि वाला जिला है इंदौर। इंदौर देश का एकमात्र शहर है जहां आईआईएम और आईआईटी दोनों हैं। राष्ट्रीय सोयाबीन अनुसंधान केंद्र भी इंदौर में ही स्थित है। दोस्तों भीमराव अंबेडकर की जन्मस्थली जो महू है यह इंदौर में ही स्थित है। दोस्तों इसके अलावा मध्यप्रदेश लोक सेवा आयोग और वित्त आयोग भी इंदौर में ही स्थित हैं। तो इतना आपको इंदौर के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोविड नाइन्टीन के दौरान लॉकडाउन में 21 दिन तक फिटनेस करने के लिए किससे साझेदारी की गई है? तो यह शिल्पा शेट्टी, इनके साथ भारत सरकार द्वारा फिटनेस को लेकर कोविड नाइन्टीन से लड़ने लॉकडाउन में 21 दिन तक फिटनेस कराने के लिए शिल्पा शेट्टी के साथ साझेदारी की गई है। नेक्स्ट है, हाल ही में अर्जुन देव का निधन हुआ, ये कौन थे? तो ये इतिहासकार और एनसीईआरटी के डीन थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शहर को साफ रखने के लिए ड्रोन का उपयोग करने वाला शहर कौन सा है? तो ये इंदौर है। इंदौर में शहर को साफ रखने के लिए ड्रोन का उपयोग किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑपरेशन नमस्ते किसने शुरू किया है? तो दोस्तों भारतीय आर्मी द्वारा ऑपरेशन नमस्ते शुरू किया गया है। पीएम केयर फंड की घोषणा किसने की है? तो दोस्तों यह घोषणा प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा की गई है। दोस्तों पीएम केयर्स का फुल फॉर्म आपसे पूछा जा सकता है, तो मैं आपको इसके बारे में बता दूं। पीएम केयर्स का फुल फॉर्म होता है प्रधानमंत्री citizen assistance and relief in emergency situation. ये पीएम केयर्स फंड का पूरा नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कितने बैंकों का विलय हुआ है? तो दोस्तों कुल 10 बैंकों का आपस में विलय हुआ है। आपको इन बैंकों के नाम बता दें, ये भी आपसे एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। दोस्तों सिंडिकेट बैंक का विलय केनरा बैंक में हुआ है। ओरिएंटल बैंक और यूनाइटेड बैंक ऑफ इंडिया का विलय पंजाब बैंक में किया गया है। आंध्रा बैंक और कॉरपोरेशन बैंक का विलय यूनियन बैंक में किया गया है। इलाहाबाद बैंक का विलय इंडियन बैंक में किया गया है। तो ये कुछ, ये दोनों दसों बैंकों का विलय हुआ है जिनके नाम मैंने आपको बता दिए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाटो का तीसवा सदस्य देश कौन सा बना है? तो यह है नॉर्थ मैसेडोनिया नाटो का तीसवा, तीसरा सदस्य बना है। दोस्तों बात आई है नाटो की, तो आपको इसके बारे में बता दें, नाटो का full form the North Atlantic Treaty Organisation होता है। इसका जो फॉर्मेशन है वह 4 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को किया गया था। इसका हेडक्वार्टर ब्रुसेल्स बेल्जियम में है और इसके जो डायरेक्टर जनरल हैं वह जेंस स्टोल्टेनबर्ग हैं। तो दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो जिसमें हमने बात की मार्च के करंट अफेयर के बारे में। दोस्तों अगर आपको ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियो और जितने भी अभी तक जनवरी फरवरी मार्च की करंट अफेयर की वीडियो मैं आपको डाल चुका हूं, तो आप इन वीडियो को देखिए। अगर आपको दोस्तों कोई डाउट होता है मध्यप्रदेश से रिलेटेड या किसी भी क्वेश्चन से कोई क्यूरी होती है तो आप हमसे डायरेक्ट कनेक्ट हो सकते हैं, जिसके लिए डिस्क्रिप्शन में सारे लिंक दिए गए हैं, वहां से आप हमें फॉलो भी कर सकते हैं। इस वीडियो की पीडीएफ चा-, चाहिए के लिए आपको हमें टेलीग्राम पर जुड़ना होगा, उसका डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है। तो दोस्तों इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए और हमारे चैनल STUDYUNIVERSE को सब्सक्राइब कीजिए। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार, हैव अ नाइस डे।